बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही प्यारा सा ये Abaya डिज़ाइन। तो इस Abaya की आज हम कटिंग और स्टिचिंग दोनों सीखने वाले हैं। ये Abaya जो है मेरे पास कस्टमर का आया था सिलने के लिए, तो मैंने यहाँ पे जो है ये तैयार किया है। तो इस Abaya में हमने सामने की तरफ से ये स्ट्रिप लगाई है जो कि वी शेप में है, और साथ में हमने यहाँ पे अलग से फैब्रिक और लेस यूज़ किया है स्लीव्स के अंदर। और यहाँ पे फ्रंट ओपन हमने नहीं बनाया है, बल्कि सामने से हमने पैक कर दिया है क्योंकि कस्टमर की डिमांड थी इस तरीके का Abaya बनाने की, तो हमने यहाँ पे इस तरीके का Abaya बना के रेडी किया है। तो सेम इसी तरीके से मैंने जो है वो Shrug Abaya की कटिंग और स्टिचिंग भी सिखाई है, लेकिन वो जो है कटिंग उसकी थोड़ी सी अलग होती है और यहाँ पे जो इस Abaya की कटिंग है वो थोड़ी सी अलग होती है। तो वीडियो को बगैर स्किप किए हुए देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो यहाँ पे जो है हम इस Abaya को बनाने के लिए जो फैब्रिक यूज़ कर रहे हैं वो मैं सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ। तो ये जो फैब्रिक है वो जॉर्जेट का है और ये थोड़ा सा मोटा है, आप देख सकते हैं। इसके अंदर जो है आ, सामने की तरफ से हल्का सा प्रिंट है ब्लैक में और पीछे की तरफ बिल्कुल ग्रे कलर दिया हुआ है, बिल्कुल प्लेन है ये। और इस फैब्रिक का जो विद है वो बहुत ज़्यादा है। तो मैं इसे खोल के आपको मेजर करके बताऊंगी कितना इसका विद है। अगर आपके पास जो है वो कम विद का फैब्रिक है तो भी आप आराम से बना सकते हैं, क्योंकि इस Abaya को बनाने के लिए बहुत ज़्यादा विद वाले फैब्रिक की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे विद ज़्यादा है इसलिए हम जो है इसमें इसी तरफ से Abaya की जो है वो लंबाई ले लेंगे बाद में। तो कपड़े की पूरी विद जो है वो सिक्सटी सेवन इंचेज़ है। तो इतनी जो अगर विद आपके पास रहती है फैब्रिक की तो आप इसके अंदर आपके Abaya की टोटल लेंथ ले सकते हैं। और यहाँ पे मैंने प्लेन फैब्रिक लिया है क्योंकि कस्टमर के हिसाब से यहाँ पे मुझे जो है वो प्लेन ब्लैक कलर का फैब्रिक यूज़ करना है स्लीव्स में, और सामने जो वी शेप में स्ट्रिप रहेगी वो हम इसी फैब्रिक से यूज़ करेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पे जो है वो आधा मीटर से थोड़ा सा ज़्यादा फैब्रिक लिया है। ये जो स्ट्रिप आप देख सकते हैं, तो इस स्ट्रिप को लगाने के लिए मैंने प्लेन ब्लैक में जो है वो फैब्रिक लिया है और सेम इसी तरीके से हम स्लीव्स में भी लगाएंगे। और यहाँ पे स्लीव्स में जो है वो लेस लगी हुई है, तो इसी तरीके से मुझे जो है वो ब्लैक लेस भी इसमें लेनी होगी। तो हम जो है इस Abaya के लिए सबसे पहले इस Abaya को आपको मेजर कैसे करना है वो मैं आपको सिखाऊंगी। उसके बाद में हम हमारे जो है फैब्रिक है उसके अंदर इसकी कटिंग और स्टिचिंग दोनों सीखेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो स्ट्रिप है सामने की तरफ से बंद है, तो Silai लगा के इसे बंद किया गया है। लेकिन अगर आप इसकी बजाय बटन वगैरह लगाना चाहते हैं तो आप फ्रंट ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना गैप जो है वो छोड़ते हुए बंद किया गया है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपको अगर front open Abaya बनाना है इस तरीके का तो आप किस तरह बना सकते हैं, और अगर आपको फ्रंट ओपन की तरह सिर्फ दिखाना है और इसे बिल्कुल क्लोज़ करना है तो आप किस तरीके से कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है सबसे पहले हम इसका मेजरमेंट लेना सीखेंगे कि कस्टमर का अगर आपके पास कोई Abaya आया तो आप किस तरीके से मेजरमेंट लेंगे। सबसे पहले आपको जो है इसकी लेंथ लेनी होगी और जितनी भी इसकी लेंथ रहेगी उसके अंदर आपको टू इंच एक्स्ट्रा प्लस करना होता है। और जब आप फैब्रिक लेंगे कटिंग करने के लिए तो आपको चौड़ाई में कितना रखना होगा, तो उसके लिए आपको यहाँ पे घेरे का नाप लेना होगा। तो जो भी घेरे का नाप रहेगा उसका डबल करना है और Silai के लिए एक्स्ट्रा आपको एक इंच तक रखना है। और उसके बाद में हम यहाँ पे शोल्डर मेजर करेंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पे फैब्रिक को इस तरह रखेंगे और हमें जो है शोल्डर को इस तरह मेजर कर लेना है। तो जितना भी शोल्डर रहेगा आपको उसके अंदर हाफ इंच एक्स्ट्रा ऐड करना है। इसके बाद हम चेस्ट का मेजरमेंट लेंगे। तो उसके लिए हम Abaya को कुछ इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पे आपको जो है वो चेस्ट का मेजरमेंट लेना है। बिल्कुल सीधा मेजर टिप को रखना है। तो जितना भी आपका ये चेस्ट वाला हिस्सा रहेगा आपको उसका हाफ करके लेना है और साथ में आपको Silai के लिए कपड़ा छोड़ना है एक से दो इंच तक। और इसी तरह से हम कमर का भी मेजरमेंट करेंगे और यहाँ पे आपको आर्म होल की गोलाई ले लेनी है। इसके बाद हम स्लीव्स की लंबाई यहाँ पे लेंगे। तो यहाँ पे देखिए सामने जो है वो स्ट्रिप भी ऐड है, उसके हिसाब से हमें जो है वो लंबाई में से स्ट्रिप की जितनी भी यहाँ पे एक्स्ट्रा लंबाई जैसे दो इंच है तो दो इंच हम माइनस कर देंगे हमारी स्लीव्स में से और एक इंच हमें रखना है Silai के लिए जो कि यहाँ पे जॉइंट करेंगे। उसके बाद में हमें गोलाई लेना है स्लीव्स की, उसके अंदर भी हम जो है वो एक इंच ऐड कर देंगे। इसके बाद में हमें स्ट्रिप की कटिंग करनी होगी जो कि ये सामने फ्रंट की तरफ लगी हुई है। तो फोल्ड करने के बाद में ये डेढ़ इंच से थोड़ा सा ज़्यादा यानी वन पॉइंट सिक्स या सेवन तक है। तो उसके लिए हम जो है डबल फैब्रिक करके रखेंगे और प्लस Silai के लिए भी रखेंगे। और यहाँ पे हमने मेजर कर लिया कितना हमें ओपन रखना है। तो फैब्रिक को आपको यहाँ पे फोर फोल्ड करके रखना है। सबसे पहले हमने यहाँ पे घेरे के हिसाब से हाफ करके फैब्रिक को फोल्ड किया है और यहाँ पे मैंने एक्स्ट्रा एक इंच यहाँ पे निकाल दिया है। क्यों निकाला है वो मैं आगे आपको बताऊंगी। और यहाँ पे फोर फोल्ड करने के बाद में फैब्रिक को सबसे पहले हम अलग कर देंगे क्योंकि यहाँ पे विड्थ बहुत ज़्यादा है फैब्रिक की और लेंथ जो है आपको Abaya के हिसाब से लेना है। जितनी भी Abaya की लंबाई रहेगी उसमें आपको दो इंच एक्स्ट्रा करके लेना है और यहाँ पे आपको निशान लगा देना है, जैसे मैंने यहाँ पे 56 इंच तक रखा है। उसके बाद में दोनों पल्ले को अलग-अलग कर देना है। बैक वाले पीस को नीचे रखना है और फ्रंट पीस को हम उसके ऊपर रखेंगे। और इसी के साथ में एक और बात का ध्यान रखना है आपको कि हम जो ये Abaya बना रहे हैं इसके अंदर जो है नेक बिल्कुल कट नहीं हुआ है और यहाँ पे कॉलर टाइप में स्ट्रिप लगी है। उसके लिए बैक में आपको एक इंच से डेढ़ इंच तक ऊपर एक्स्ट्रा छोड़ना होगा। तो मैंने यहाँ पे एक इंच ऊपर रखा है, देखिए यहाँ पे इस तरीके से। तो एक इंच आपको निकालते हुए फैब्रिक को रखना है और इसे सीधा कर लेना है।
और इसके बाद में जो हमारा फ्रंट वाला पीस रहेगा, यहाँ पर भी आपको आगे की तरफ जो है वो एक इंच निकालना होगा। तो मैंने यहाँ फैब्रिक पे लिख दिया है फ्रंट और बैक। उसके बाद में ये जो फ्रंट वाला पीस हमने रखा है वो हमने एक इंच एक्स्ट्रा बाहर की तरफ निकालते हुए रखा है, क्योंकि हम जो है बीच में से इसे अलग करेंगे, उसके बाद में हमें Silai के लिए फैब्रिक की ज़रूरत होगी। तो इसके लिए हमने यहाँ पे एक इंच एक्स्ट्रा रखा है। तो एक इंच तक मैंने यहाँ पे बाहर की तरफ निकालते हुए निशान लगा दिया है। और हम यहाँ पे बाद में जब मेजरमेंट करेंगे तो जो हमने एक्स्ट्रा लिया है उसको हम बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे इसके अंदर। और यहाँ पे इस तरीके से फैब्रिक को रखते हुए हम मेजरमेंट के हिसाब से निशान लगाएंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे शोल्डर के हिसाब से निशान लगाएंगे। जैसे हमने मेजर किया था उसके अंदर हमने हाफ इंच ऐड कर दिया है। तो यहाँ पे शोल्डर जितना भी रहेगा उस हिसाब से हम निशान लगाएंगे, सेम उतना ही हम लंबाई में भी रखेंगे। अब उसके बाद हम चेस्ट का चौथा भाग करेंगे। जो भी चेस्ट का चौथा भाग रहेगा उसके अंदर हम एक इंच एक्स्ट्रा ऐड करेंगे और निशान लगा देंगे। और यहाँ से यहाँ तक हम सेवन इंच पे मार्क करेंगे, जो कि हमारी कमर की लंबाई के हिसाब से रहेगा। और चौड़ाई के हिसाब से सेम उसी तरीके से करना है। जितनी भी आपकी कमर की गोलाई है उसको फोर से डिवाइड करना है, एक इंच एक्स्ट्रा जो है इसके अंदर ऐड करना है और फिर इस तरीके से हम Silai का भी निशान लगा देंगे। ये जो Abaya है थोड़ा सा फिटिंग का है जो मेरे पास आया है सिलने के लिए, लेकिन ज़्यादातर Abaya जो है वो लूज़ सिला जाता है। तो आप लोग जो है अपने फिटिंग के हिसाब से उसमें लूजिंग देते हुए कट करिए तो ज़्यादा अच्छा बनेगा। आर्म होल का भी मैंने निशान दे दिया है फ्रंट और बैक का। उसके बाद में हम इसकी कटिंग करेंगे। तो मैंने यहाँ पे इसकी कटिंग कर दी है, नीचे से मैंने हल्की सी गोलाई दी है Abaya को। अब हमें यहाँ पे नेक की कटिंग करनी होगी, जिसके लिए मैंने यहाँ पे सेंटर पॉइंट को पहले मार्क कर दिया है फ्रंट और बैक दोनों तरफ से। और यहाँ पे फ्रंट वाले पार्ट को हम दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे। तो यहाँ पे हम बैक पार्ट में कुछ भी नहीं करेंगे, उसी तरीके से रखेंगे। फ्रंट में हम यहाँ पे आर्म होल की गोलाई देते हुए कट करेंगे। और यहाँ पे देखिए मैंने इस हिस्से को अलग कर दिया है। अब यहाँ पे हम नेक की कटिंग करेंगे। उसके लिए हमें यहाँ पे फैब्रिक को बिल्कुल सीधा कर लेना है और हमें यहाँ पे जो है नेक के हिसाब से चौड़ाई देनी है जो कि तीन इंच तक रहेगी। और हमारा जो एक इंच हमने एक्स्ट्रा निकाला था उसे बाहर की तरफ ही रहने देंगे। क्रॉस में हम दस इंच तक करेंगे और फैब्रिक को हम यहाँ पे इस तरह फोल्ड करेंगे। और जैसे मैंने यहाँ पे फोल्ड किया है सेम उसी तरीके से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे नेक हमने कट कर दिया है, बैक में कुछ नहीं करना है। स्लीव्स की कटिंग करेंगे, उसके लिए फैब्रिक को मैंने फोर फोल्ड करके रखा है। और स्लीव्स की जो भी लंबाई थी उसके अंदर से मैंने जो सामने हम कफ की तरह लगाएंगे यानी स्ट्रिप हमारी उतना माइनस कर दिया है। और फिर हम यहाँ पे स्लीव्स का निशान लगाएंगे और यहाँ पे हम इसकी कटिंग कर लेंगे।
तो Silai का जो हमारा निशान रहेगा और फोल्डिंग का जो निशान रहेगा वहाँ पे मैंने मार्क कर लिया है और स्लीव्स को हम यहाँ से अलग कर देंगे। उसके बाद में स्लीव्स को खोल देंगे और यहाँ पे हम फ्रंट वाले हिस्से की कटिंग करेंगे और यहाँ पे इसे हम सीधा करेंगे। इसके बाद में हमें यहाँ पे सामने की तरफ जो स्ट्रिप लगानी है वो हम कटिंग करेंगे प्लेन फैब्रिक से। तो स्लीव्स में लगाने के लिए मैंने यहाँ पे स्ट्रिप की कटिंग करके रखी है, जिसकी चौड़ाई पाँच इंच है और लंबाई ग्यारह इंच के करीब मैंने ली है। इसे देखिए इस तरह फोल्ड करेंगे और सामने की तरफ हम अटैच करेंगे। तो दोनों स्ट्रिप मैंने यहाँ पे कटिंग कर ली है। अब लास्ट में हमें यहाँ पे हमारे जो Abaya है उसकी जो सामने की तरफ हम यहाँ पे स्ट्रिप लगाने वाले हैं उसकी हम कटिंग करेंगे। तो जो मैंने पहले से ही कट करके रखा है, दो पीस में मैंने यहाँ पे कट किया है। इसकी चौड़ाई मैंने यहाँ पे साढ़े चार इंच रखी है और लंबाई हम Abaya के हिसाब से लेंगे, लेकिन उसके अंदर हमें बैक नेक के हिसाब से फैब्रिक को एक्स्ट्रा लेना है, क्योंकि बैक में भी हमारा जो ये स्ट्रिप है वो घुमा के लगती है। तो उसके हिसाब से हम यहाँ पे जो है वो तीन से चार इंच तक एक्स्ट्रा ले लेंगे। सबसे पहले हम स्लीव्स यहाँ पे रेडी करेंगे। तो उसके लिए हम स्लीव्स का ये सामने वाला हिस्सा यहाँ पे रखेंगे और ये स्ट्रिप जो हमने कट की थी इसे हम इस तरह फोल्ड करेंगे। तो ये बहुत ही आसान तरीका है स्ट्रिप को लगाने का। इससे चौड़ी भी आप लगा सकते हैं, इससे पतली भी इसी तरीके से लगा सकते हैं, जो कि अक्सर रेडीमेड Abaya में लगी रहती है। तो इसे मैंने देखिए हाफ फोल्ड किया है और यहाँ पे हाफ इंच की दूरी पे हम Silai लगाएंगे। तो जितनी आपको यहाँ पे स्ट्रिप बाहर की तरफ दिखानी है उस हिसाब से आपको यहाँ पे Silai लगानी है। तो यहाँ पे देखिए हमने इसे सीधा कर दिया है। अब जो है हम स्लीव्स में इसे अटैच करेंगे इस तरीके से। यहाँ पे स्लीव्स को रखेंगे और स्ट्रिप को यहीं पे रखेंगे इसी के साथ में। और आप चाहें तो साथ ही में आप लेस भी लगा सकते हैं, लेकिन मेरे कस्टमर के हिसाब से मैं यहाँ पे लेस को ऊपर की तरफ से लगाऊंगी। तो यहाँ पे स्ट्रिप को आपको इस तरह ऊपर रखना है और सेम जो हमने पहले Silai लगाई थी उसी Silai के ऊपर हम डबल Silai लगाएंगे और हमारी जो ये स्ट्रिप है वो जॉइंट करेंगे। तो ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ हमने स्ट्रिप को लगाया है। इसे पलट देंगे, ऊपर की तरफ करेंगे और अब हम साथ में यहाँ पे लेस भी लगाएंगे और Silai भी इसके ऊपर लग जाएगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये लेस ली है ब्लैक कलर की। तो लेस को हम बिल्कुल सीधा रखेंगे और इसी के ऊपर हम रखते जाएंगे। जो हमारा फोल्डिंग वाला हिस्सा था सेम उसी के ऊपर रखते हुए हम लेस को अटैच करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारी जो है एक स्लीव्स बनके रेडी है। इसी तरीके से हम दूसरी स्लीव्स को भी रेडी करेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने दूसरी स्लीव्स को भी रेडी करके रखा है और ये देखिए बनने के बाद में कितनी प्यारी लग रही है स्लीव्स। ये सिंपल रहती है लेकिन बहुत ही अच्छी लगती है। तो स्लीव्स की चौड़ाई को आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो इस तरीके की स्लीव जो है Abaya में बहुत ज़्यादा अच्छी दिखती है। तो यहाँ पे देखिए हमारी ये दोनों स्लीव्स जो है बनके रेडी है।
ये कलर जो है बहुत ही प्यारा है, लेकिन वीडियो में जो है वो लाइटिंग की वजह से सही कलर इसका नहीं आ रहा है, ग्रे कलर दिख रहा है, जबकि ये ब्लैक और ग्रे दोनों में मिक्स है। बहुत प्यारा कलर है इसका। तो चलिए अब हम नीचे वाला हिस्सा रेडी करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम फ्रंट पीस को साइड में कर देंगे और बैक वाली पीस ले लेंगे। तो यहाँ पे बैक पीस को हम यहाँ पे इस तरीके से रखेंगे। इसके बाद में जो फ्रंट वाला पीस है वो हम इसके ऊपर रखेंगे। तो फ्रंट पीस को हमें उल्टा करके रखना है। तो इस तरीके से हम शोल्डर को जॉइंट करेंगे। तो देखिए पहले हम इस तरह रखेंगे और मैंने यहाँ पे पहले ही कट का निशान लगा दिया था नेक के हिसाब से। और यहाँ पे शोल्डर को शोल्डर की जगह पे रखेंगे और दोनों जगह पे हम पहले पिन लगा देंगे, उसके बाद में हम शोल्डर पे Silai लगाएंगे। तो यहाँ पे जो बैक नेक रहता है बिल्कुल भी कट नहीं होता है, बिल्कुल स्ट्रेट रखते हैं। बस आपको ये ध्यान रखना है कि आपका जो बीच का बैक नेक है वो बहुत ज़्यादा चौड़ाई में ना रहे। मैंने जो है फोल्ड करने के बाद में तीन इंच तक लिया था। तो यहाँ पे हम दोनों तरफ शोल्डर पे बिल्कुल सीधा Silai लगाएंगे। यहाँ पे हमें क्रॉस भी नहीं करना है क्योंकि इस Abaya में बिल्कुल सीधा ही शोल्डर रहता है। तो यहाँ पे हमें डबल Silai करनी है। तो देखिए यहाँ पर भी हम Silai लगा देंगे सेम उसी तरीके से। तो यहाँ पे देखिए हमने शोल्डर पे Silai लगा दी है, इसे अब हम सीधा करेंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से दिखाई देगा जॉइंट होने के बाद में। तो सबसे पहले हमें जो है शोल्डर जॉइंट करना है, जो कि हमने कर दिया है। अब हम स्ट्रिप को अटैच करेंगे और स्ट्रिप को कैसे अटैच करना है वो मैं आपको करीब से आज दिखाऊंगी, क्योंकि पहले अभी Abaya में मैंने सिखाया है लेकिन लोगों की समझ में नहीं आया है। आप लोगों को लगता है कि ये बैक वाला नेक आप कैसे जॉइंट करते हैं। तो यहाँ पे आपको बहुत ध्यान से देखना है। दोनों स्ट्रिप को जो हमने कट किया था लेंथ के हिसाब से, यहाँ पे सबसे पहले हम इस स्ट्रिप को जॉइंट करेंगे, क्योंकि एक स्ट्रिप की जो लेंथ होती है वो डेढ़ मीटर से थोड़ी सी ज़्यादा ही रहती है। हमारे जो Abaya रहता है उसकी लेंथ के हिसाब से हम रखते हैं, इसलिए हम यहाँ पे डबल स्ट्रिप लेते हैं। अगर आपके पास बहुत ज़्यादा फैब्रिक है तो इसमें जॉइंट नहीं आएगा। तो यहाँ पे हमने जो है इसे जॉइंट किया है और जॉइंट करने के बाद में ये जो बीच वाला हिस्सा है इसे हम पहले इस तरह सही कर देंगे, यानी कपड़े को बिल्कुल बीच में करेंगे और ऐसे इसे डबल करेंगे। डबल करने के बाद में यहाँ पे हम पिन लगा देंगे। तो आप क्या कर सकते हैं, इस स्ट्रिप को जो है हाफ फोल्ड करके जो है प्रेस करके अच्छी तरीके से बिठा सकते हैं स्टार्टिंग में, तो भी जो है आपको लगाने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी और आपकी जो स्ट्रिप है वो क्रॉस नहीं जाएगी। तो मैंने यहाँ पे जो है बस निशान लगा दिया है, क्योंकि स्ट्रिप कभी-कभी लगाने में जो है थोड़ी सी पतली या मोटी हो जाती है, कभी Silai हमारी आगे पीछे हो सकती है। इसी वजह से मैंने यहाँ पे निशान लगा दिया है ताकि हम जब इस स्ट्रिप को लगाएं तो जो हमारी स्ट्रिप बाहर की तरफ से दिखाई दे वो बिल्कुल इक्वल रहे। तो अब इसको लगाने का तरीका आप देखिए, जो Silai वाला हिस्सा है वो और जो हमारा यहाँ पे बैक नेक है उसका बिल्कुल सेंटर पॉइंट हम लेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ बिल्कुल करीब से। तो ये हिस्सा आप देख सकते हैं, हमारा जो बैक नेक है इसका जो सेंटर पॉइंट है उसे हमें मार्क करना है। शोल्डर भी आपको देख लेना है, आगे पीछे बिल्कुल नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे हम निशान लगा देंगे सबसे पहले। अब इसी निशान से हमें स्ट्रिप को जॉइंट करना है। तो ये देखिए, इसे हम बिल्कुल सीधा रखेंगे और स्ट्रिप का ये जॉइंट वाला हिस्सा लेंगे और सेम इसी निशान के ऊपर रखेंगे और यहीं पे हम पिन लगा देंगे, क्योंकि हमें हमारी Silai जो है वो यहीं से स्टार्ट करनी है और फिर यहीं से घुमाते हुए हम सारी स्ट्रिप को नीचे की तरफ Silai लगाते चले जाएंगे। और दोनों तरफ हमें इसी तरीके से Silai लगाते चले जाना है। दोनों बार हम जो है सेंटर से स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हम पिन लगा देंगे, नीचे तक नहीं लगाएंगे, बस स्टार्टिंग के हिस्से पे लगाएंगे जहाँ तक हमने वी नेक कट किया था। तो यहीं पे हम Silai लगाएंगे। तो देखिए यहाँ सेंटर से हम स्टार्ट कर रहे हैं Silai लगाना। और यहाँ पे जो शोल्डर की Silai है वो आपको बैक साइड में रखना है, यानी पीछे की तरफ करके रखना है और फैब्रिक को बिल्कुल सीधा रखना है। और इस तरीके से हम लगाते चले जाएंगे Silai इसके ऊपर, पिन निकालते जाएंगे। और देखिए यहाँ पे ये जो हमारा शोल्डर वाला हिस्सा रहेगा इसकी Silai हम पीछे कर देंगे। ये देखिए शोल्डर जॉइन करने के बाद सारे फैब्रिक को मैंने एक तरफ कर दिया है।
उसको ब्रेड है ना टोस्टर वाला नहीं पसंद है अभी हाँ।
अब यहाँ पे हम बिल्कुल सीधा करते हुए Silai लगाएंगे।
सादा खाली मक्खन लगा के ऐसे दे दो ऐसा है।
तो यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, घुमाना भी नहीं है, बस ऐसे ही आप जो है फैब्रिक को सीधा रखेंगे और Silai लगाते चले जाएंगे। यहाँ पे जो हमने वी शेप दिया था, देखिए जैसे कटिंग है फैब्रिक की बिल्कुल उसको वैसे ही रखना है आपको और स्ट्रिप को बिल्कुल सीधा रखना है। स्ट्रिप के ऊपर मैंने पहले से ही Silai लगा दी, जैसे मैंने स्लीव्स वाले स्ट्रिप पे लगाई थी बिल्कुल उसी तरीके से। तो आपको अगर यहाँ पे पहले Silai नहीं लगा के रखनी है तो आप पहले प्रेस से इसे अच्छी तरीके से बिठा लें, तो फिर आप इसको आराम से लगा सकते हैं। एक्स्ट्रा जो भी यहाँ पे स्ट्रिप रहेगी वो हम बाद में कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पे एक तरफ मैंने जो है वो स्ट्रिप को लगा दिया है। अब हम दोबारा से यहीं बीच वाले हिस्से से स्टार्ट करेंगे स्ट्रिप को लगाना। तो सेम उसी तरीके से हम लगाएंगे। ये देखिए शोल्डर वाला हिस्सा इसे मैंने पीछे की तरफ कर दिया है और बिल्कुल सीधा रखेंगे Abaya को और स्ट्रिप को हम इसके ऊपर रखेंगे और Silai लगाएंगे।
तो यहीं पे आपको ध्यान देना है, शोल्डर वाले हिस्से पे झोल बिल्कुल नहीं पड़ना चाहिए। अगर आप थोड़ा सा लूज़ छोड़ देंगे या थोड़ा सा घुमाने लगेंगे तो आपके शोल्डर पे जो है वो झोल पड़ जाएगा। तो बिल्कुल आपको सीधा रखते जाना है, नीचे भी देखते जाना है और इस स्ट्रिप को लगा देंगे। तो ये देखिए मैंने स्ट्रिप को लगा दिया है। एक्स्ट्रा जो भी हमारी स्ट्रिप है वो हम कट कर देंगे। तो ये हमारी जो है स्ट्रिप लग चुकी है। इसके बाद में हम स्लीव्स को अटैच करेंगे। ये बाद में हम इस्त्री कर देंगे तो वो बराबर हो जाएगी। उसके बाद में यहाँ पे हम स्लीव्स को लेंगे और इसे अटैच करेंगे। उसके लिए यहाँ पे इसे खोल के रख देते हैं। देखिए इस तरह सीधा रखेंगे, इसे उल्टा करेंगे यहाँ पे और बिल्कुल सेंटर को सेंटर से मिलाएंगे और इस तरह घुमाते जाएंगे और स्लीव्स को हम डबल Silai करके अटैच करेंगे। तो सेम उसी तरीके से हम दूसरी स्लीव्स को भी अटैच करेंगे। स्लीव्स को ऐसे उल्टा रख के Silai लगाएंगे, हम सेंटर से स्टार्ट करेंगे और यहाँ पे हम घुमाते जाएंगे। तो हमने देखिए स्लीव्स को कुछ इस तरीके से लगाया है। आप चाहें तो डायरेक्ट जो है वो फिटिंग करके उसके बाद भी स्लीव्स लगा सकते हैं, लेकिन मुझे ये तरीका ज़्यादा आसान लगता है। तो दोनों स्लीव्स हमारे यहाँ पे लग चुकी है। इसके बाद में हमें यहाँ पे साइड की Silai लगानी है। तो यहाँ पे हम जो है वो डायरेक्ट Silai लगाते चले जाएंगे दोनों तरफ। तो मैंने यहाँ पे कस्टमर के मेज़रमेंट के हिसाब से निशान लगा दिया था, क्योंकि उन्हें थोड़ी सी टाइट यहाँ पे स्लीव्स चाहिए थी। उसके बाद में हम यहाँ पे सेम क्रॉस करते जाएंगे और Silai लगाते चले जाएंगे। इस तरह का Abaya जो है वो बहुत जल्दी कटिंग हो जाता है और सिलने में भी बिल्कुल वक्त नहीं लगता है। बहुत जल्दी आप इसे रेडी कर सकते हैं। मुश्किल से आपको एक घंटा देना पड़ेगा और आपका Abaya जो है वो बन के बिल्कुल रेडी हो जाएगा। बस आप जो इसमें फैब्रिक यूज़ करते हैं वो आप आ, कोई भी अच्छा मटेरियल यूज़ करें तो आपका जो Abaya है वो दिखने में भी अच्छा लगेगा और पहनने में भी कंफर्टेबल रहेगा। तो आप देख सकते हैं स्लीव्स को मैंने रेडी किया है और माशाल्लाह बहुत अच्छी दिख रही है स्लीव्स। तो जिसके लिए मैं ये Abaya बना रही हूँ बहुत दुबली पतली सी है तो उनके हिसाब से सही है, लेकिन आप देख सकते हैं स्लीव्स की लंबाई जो है थोड़ी सी आपको लंबी रखनी होती है Abaya में। और यहाँ पे स्ट्रिप को मैंने जॉइंट करने से पहले प्रेस किया है। प्रेस करने से क्या होगा कि हमारी जो ये स्ट्रिप है वो अच्छी तरीके से यहाँ पे बैठ जाएगी और ये हिस्सा अंदर वाला जो रहेगा वो हम यहाँ पे ओवरलॉक करा देंगे बाद में। तो इस हिस्से पे आपको प्रेस से अच्छी तरह बिठा देना है सारी स्ट्रिप को। तो लगाने से पहले अगर आप प्रेस कर दें तो भी अच्छा रहेगा। और ये इस हिस्से को हम जो है ओवरलॉक करके अब वो सही हो जाएगा सामने की तरफ से। और यहाँ पे हमें जो है दस इंच के करीब निशान लगाना है और यहीं से हम Silai लगाएंगे।
तो यहाँ से हमें Silai लगा के बंद करना है। कैसे बंद करना है वो मैं आपको आगे बताऊंगी। और अगर आपको बटन लगानी है तो आप डायरेक्ट भी बटन लगा सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे क्रॉस में मेजर टेप रखा है। टेन इंच तक हम यहाँ पे निशान लगाएंगे, ओपन रखेंगे नेक को और बाकी हिस्से को सामने हम बंद कर देंगे। और बंद करने के लिए हम दो तरफ Silai नहीं लगाएंगे, बल्कि हम सिर्फ एक तरफ ही Silai लगाएंगे वो सामने वाले हिस्से पे। बस यहीं पे हमें बिल्कुल किनारे पर से Silai लगा देना है। और यहाँ पर भी अगर आप चाहें तो नीचे के हिस्से को थोड़ा सा ओपन रख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मुझे पूरा बंद करना है। तो देखिए हम यहाँ पे Silai लगा के इसे बंद करेंगे। उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि किस तरीके से ये दिखाई दे रहा है। और लास्ट में हम नीचे वाले हिस्से पे डबल फोल्ड करके भी Silai लगाएंगे। और यहाँ पे जो है मुझे अब नीचे की तरफ जो है Silai लगानी है, उसके लिए मैंने दोबारा से लेंथ इसकी मेजर की है। तो मुझे 55 इंच पे इसे रेडी करना है। एक इंच एक्स्ट्रा है जो कि हम इस तरह फोल्ड करेंगे। तो डबल फोल्ड पूरी गोलाई से हम इस तरह करके Silai लगा देंगे। और इस Abaya के नीचे का हिस्सा आप देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे नीचे Silai लगा दी है। और यहाँ पे ये सामने वाली स्ट्रिप को मैंने Silai लगा के बंद कर दिया है। और यहाँ पे बिल्कुल साइड से जैसे कि मैंने आपको बताया था, बिल्कुल किनारे पर से मैंने Silai लगा के इसे रेडी किया है। तो आप देख सकते हैं हमारा Abaya बन के बिल्कुल रेडी है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। इसकी कटिंग स्टिचिंग मैंने बहुत ही आसान तरीके से सिखाया है। अगर आपने वीडियो को स्किप नहीं किया होगा तो आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। लेकिन फिर भी अगर आप लोगों को समझ में नहीं आता है कोई चीज़ ऐसी जो कि कटिंग के वक्त या स्टिचिंग के वक्त कुछ ऐसा रह गया है जो कि आप लोगों को बिल्कुल समझ में नहीं आया, तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें, शेयर करें और अभी तक अगर मेरे चैनल को आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और ये शोल्डर वाला हिस्सा आप देख सकते हैं जो हमने एक इंच एक्स्ट्रा लिया था कटिंग के वक्त पीछे की तरफ से। तो इससे क्या होता है ना, हमारा जो आर्म होल है वो अच्छी तरीके से बैठता है Abaya में, खिंचाव नहीं होता उसके अंदर। और ये हमारी स्लीव्स है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए दुआओं में याद रखें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।